खुर्जा में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ में कार सवार दो बदमाश पुलिस की गोली लगने से घायल हो गए हैं। बता दें, दोनों शातिर मुठभेड़ के दौरान काफी दिनों से फरार थे, जिन्हें कॉम्बिंग व घेराबंदी के दौरान पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपियों से जिंदा खोखा कारतूस, तमंचे, कार और बाइक भी बरामद की है। आइए दिखाते हैं आपको हमारे संवाददाता प्रदीप पंडित की रिपोर्ट।
दूसरी लाइट जला ले।
सर पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई हुई है। सर कितने बदमाशों के गोली लगी है कितने बदमाश पकड़े गए हैं सर?
ये वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय बुलंदशहर के निर्देश पर अपराध एवं अपराधियों पर नियंत्रण के क्रम में खुर्जा देहात पुलिस द्वारा चेकिंग की जा रही थी। चेकिंग के दौरान ही सूचना मिली कि मुखबिर के द्वारा कि क्षेत्र में कुछ बदमाश आए हुए हैं और अपराध करना चाह रहे हैं। यह सूचना जनपदीय स्वाट टीम को भी दी गई और उनको भी बुलाया गया और फिर बदमाशों की तलाश की गई और उसी दौरान चेकिंग के समय एक कार अर्टिगा आती दिखाई पड़ी जिसे चेक करने हेतु तो रोका गया। तो उसमें से दो बदमाश उतर कर भागे और उन्होंने पुलिस पर फायरिंग करते हुए भाग खड़े हुए, जिस पर पुलिस द्वारा अपने आत्मरक्षार्थ क्रॉस फायरिंग की गई, जिसमें दो बदमाश घायल हुए और वहाँ पर दो बदमाश पकड़े गए। उनसे जानकारी यह मिली कि उनके कुछ साथी खुर्जा नगर की तरफ गए हुए हैं, जिस पर सर्किल खुर्जा की फोर्स को चेकिंग के लिए लगाया गया और गहनता से चेकिंग का निर्देश दिया गया। इस पर थाना खुर्जा नगर क्षेत्र में पुनः एक मुठभेड़ हुई और उसमें बाइक से दो बदमाश जा रहे थे, जिन्हें रोका गया था। रोकते ही उन्होंने पुलिस पर फायर कर दिया था और क्रॉस फायरिंग में वो घायल हुए हैं, उन्हें इलाज के लिए भेजा गया है। जो बदमाश पकड़े गए हैं दो, उनसे पूछताछ की गई तो जानकारी मिली कि उन पर विभिन्न आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। अभी हमारी जानकारी पूरी की जा रही है, जांच पड़ताल और छानबीन जारी है। इसके अलावा पूरे सर्किल में गहनता से चेकिंग करने के लिए और कॉम्बिंग करने के लिए दो टीमों को लगाया गया है।
सर कुछ इनामी भी बदमाश हैं इसमें ऐसा कुछ?
हम जानकारी कर रहे हैं, पूरी जानकारी मिलेगी तो आपको फिर बताएंगे।